हेलो, कैसे हैं सभी ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स? I hope आप सभी अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, एकदम मस्त हैं और अच्छे से अपने ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। तो जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, आपके class 12 की एग्जाम डेट्स आ चुकी है, जो कि अगर हम बात करें साइंस स्टूडेंट्स की तो वो ऐसी कुछ डेट्स है, ठीक है। तो यार आप अच्छे से अभी अपने board exam की प्रिपरेशन में लगे हुए हो, ठीक है। आपको जो भी समझ में आ रहा है वो सारी चीजें आप कर रहे हो कि मेरे को किस तरीके से ट्वेल्थ में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लेकर आऊं मैं। अगर मैं बात करूं केमिस्ट्री की तो बच्चे अच्छे से केमिस्ट्री को पढ़ रहे होंगे, ब्लॉक केमिस्ट्री लगा रहे होंगे, ऑर्गेनिक को समझने की कोशिश कर रहे होंगे और फिजिकल, फिजिक्स, फिजिकल केमिस्ट्री को समझने की कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उनको अंदर से उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है कि सर अगर हम बात करें खासकर उन बच्चों की जो कि ट्वेल्थ के साथ जेई की प्रिपरेशन करते हैं या नीट की प्रिपरेशन करते हैं, सर हमने पूरे साल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगाए हैं, अब हमारी बात आती है जब सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की तो उतना कॉन्फिडेंस अंदर से नहीं आ पाता है। तो हम क्या प्लानिंग करें, हम किस तरीके से पढ़ें जिससे कि हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकें और अच्छे से उनके आंसर्स लिख सकें, क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर होगा तो बेटा आपको मार्क्स तभी अच्छे मिलेंगे जब आप उतना ही अच्छा आंसर लिखो जितना कि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। आपका क्वेश्चन है 5 मार्क्स का और आप लिख कर आ रहे हो उसमें 2 लाइन, तो क्या मार्क्स मिल जाएंगे आपको? नहीं मिल जाएंगे। तो आप अच्छे से प्लानिंग तो कर रहे हैं, आप अच्छे से प्लानिंग कर तो रहे हैं, जैसे कि हम सर क्लास नोट्स अच्छे से प्रॉपर पढ़ रहे हैं, चाहे आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो या ऑनलाइन पढ़ रहे हो, कहीं पर भी आपको टीचर्स के नोट्स पर अच्छे से भरोसा करना है बेटा, क्योंकि वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक। ओके सर हम रिवीजन भी कर रहे हैं, क्या इतने से हमारे फुल मार्क्स आ सकते हैं board exam में? शायद नहीं। कहीं ना कहीं हमें जरूरत है बच्चों प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, मॉक टेस्ट की, जो कि हमारे इस प्रिपरेशन को और ज्यादा इंप्रूवमेंट लाएगी इस प्रिपरेशन में। तो बच्चों यहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक ऐसी बुक जिसमें ये सारी चीजें आपको मिल जाएगी। ये वीडियो आपके हेल्प के पर्पज से हमने बनाया है, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा जो बच्चे हैं जो सीबीएसई की सीबीएसई ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए काफी ज्यादा यूजफुल हो। तो बच्चों मैं आपको सजेस्ट करता हूं ओसवाल गुरुकुल पब्लिकेशन की ये बुक है, इसमें ओवरऑल 36 सैंपल क्वेश्चन पेपर्स दिए हुए हैं, ठीक है। इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट मिलेगा, जैसे कि इंग्लिश हो, फिजिकल एजुकेशन, कंप्यूटर साइंस हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये सारे सब्जेक्ट इसमें कवर किए गए हैं। तो यार एक साइंस वाला स्टूडेंट लास्ट टाइम में जो चीजें परेशान होता है ना, वो चीजें आपको देखने को नहीं मिलेगी, सारी चीजें आपको इसमें कवर हो जाएगी। आपको इसमें हर एक सब्जेक्ट के अंदर कम से कम 5 से 6 सैंपल पेपर दे रखे हैं, जिनके आप क्वेश्चंस देखिए अच्छे से, और क्या आपको उनके आंसर्स आते हैं, आते हैं तो बहुत बढ़िया, लेकिन लिखना कैसे है वो पूरा का पूरा पैटर्न इसमें दिया हुआ है, ओके। और साथ के साथ हर एक सब्जेक्ट में एक एक अनसोल्ड पेपर भी इसमें दिया हुआ है, ताकि आप उन क्वेश्चंस के आंसर बिना देखे लिखिए अच्छे से, और फिर लास्ट में उनके आंसर्स भी दे रखे हैं।
तो आप अच्छे से अपनी ट्वेल्थ की प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि बोर्ड्स में अगर अच्छे मार्क्स आएंगे तो जो बच्चे आगे चल करके जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं या साथ में जो जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं बेटा, ट्वेल्थ में 75 वाला क्राइटेरिया मस्ट है, याद है ना तुम्हें, ट्वेल्थ में 75 परसेंटेज मिनिमम होनी चाहिए। अगर आपके नहीं बन पाती तो आप फिर आईआईटी का ड्रीम छोड़ दीजिए, ठीक है। और अगर हम बात करें नीट वाले स्टूडेंट्स, अगर आपका बेटा ट्वेल्थ का बेसिक ही वीक रहेगा, अगर आपके ट्वेल्थ में परसेंटेज अच्छी नहीं बन पाएगी, इसका मतलब ये है कि आप एक एवरेज स्टूडेंट है और एवरेज स्टूडेंट के सेलेक्ट होने के चांस कम होते हैं, ठीक है। जो ब्रिलियंट स्टूडेंट्स होंगे वो कैसे पता लगेगा यार, उनकी ट्वेल्थ की परसेंटेज के ऊपर। भाई जो उनकी ट्वेल्थ की परसेंटेज है, जिसकी जितनी ज्यादा है, इसका मतलब है वो उतना इंटेलिजेंट है, उसने चीजों को उतना बढ़िया तरीके से पढ़ा है, गहराई से पढ़ा है और उसको सारी चीजें अच्छे से पता है, इसलिए सब्जेक्टिव मार्क्स भी उसके अच्छे आए सब्जेक्टिव पेपर में। तो आपको अच्छे से प्लानिंग करनी चाहिए, अच्छे से सारी बातें समझनी चाहिए, डेट्स आपके सामने। अब आपको डिसाइड करना है कि हमें कैसे पढ़ना है। Class notes, revision plus sample papers, ये लगाइए, जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा इनको लगाइए बच्चों। और अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं बेटा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया गया है, जहां पर क्लिक करके, जहां से क्लिक करके आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। ओके, तो आई होप आपके लिए ये वीडियो काफी ज्यादा यूजफुल रही होगी। ओके, तो बाकी स्टूडेंट्स को भी आप इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये फायदा हो सके। आपके भाई हो, जैसे कि मान लीजिए कोई ऐसे पर्सन इस वीडियो को देख रहे हैं जिनके छोटे भाई बहन class 12 में स्टडी कर रहे हैं, तो उनके लिए काफी ज्यादा यूजफुल रहेगी ये बुक। ओके, तो ये था एक गाइडेंस वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आपके लिए कौन सी बुक अच्छी रहेगी आपके ट्वेल्थ के board exam के लिए अच्छे मार्क्स लाने में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.